Hello Sagittarius, hello Scorpio, ये जनवरी की मंथ की रीडिंग है, ऑन रिक्वेस्ट वीडियो है। चलिए जल्दी से देख लेते हैं आखिर सैजिटेरियस की लव एनर्जी क्या रहेगी स्कॉर्पियोस के लिए for the month of January. Okay, तो कार्ड तो एकदम से फ्लिप आउट हो गए हैं। Let's see क्या कार्ड्स आए हैं यहाँ पे। फाइव ऑफ पेंटिकल आया है, एम्परर आया है और यहाँ पे हमारे पास पेज ऑफ कप्स आया है। तो यहाँ सबसे पहले तो left out in the cold feel कर रही हैं, ठीक है, या तो इग्नोर्ड फील कर रही हैं अपने पार्टनर के द्वारा, स्टक फील कर रही हैं इस कनेक्शन में, ठीक है, लेकिन अपनी ईगो, अपना वो जो बॉसी नेचर है, जो स्टबर्ननेस है, वो देखने को मिल रही है। एम्परर की फॉर्म में है, कॉन्फिडेंट है, यस, ठीक है, स्टबर्न एनर्जी है, ईगो है, प्राइड है यहाँ पे देखने को मिलेगी। एक स्मॉल टेक्स्ट मैसेज करना चाहते हैं लेकिन स्टक बंधे हुए फील कर रहे हैं, ठीक है, करना तो चाहते हैं एक छोटा सा मैसेज कैजुअल वे में, बिल्कुल छोटा सा, लेकिन यहाँ बंधा हुआ फील कर रहे हैं, स्टक फील कर रहे हैं, ठीक है, करेंगे नहीं। और यहाँ पे जब वो अपनी सिचुएशन का सोचते हैं अपने पार्टनर के साथ तो इग्नोर्ड फील करते हैं अपने पार्टनर के द्वारा। और बाकी यहाँ पे जस्टिस लविंग पर्सन की तरह नजर आ रही हैं, कॉन्फिडेंट रहेंगे अपनी पर्सनैलिटी में, वो कोई लोचा नहीं है, हाई वाइब्रेशन में रहेंगे, ठीक है, बस एक स्टबर्न और कुछ ईगो और यहाँ कुछ इस तरीके की you know feeling दिखाई दे रही है इनकी, और स्टक फील कर रही हैं इस कनेक्शन में। ये चीज आई है सामने। चलिए देख लेते हैं स्कॉर्पियोस की लव एनर्जी क्या रहेगी जनवरी के मंथ में सैजिटेरियस के लिए। स्कॉर्पियोस की love energy, nine of pentacle, Scorpios की लव एनर्जी क्या रहेगी, हेरोफेंट कार्ड, स्कॉर्पियोस की लव एनर्जी क्या रहेगी सैजिटेरियस के लिए, और डेथ कार्ड जो कि खुद अपने आप में स्कॉर्पियोस का ही कार्ड है, और bottom of the deck queen of wands आया है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यह नाइन ऑफ पेंटिकल टोटल अपनी इंडिविजुअल साइड को एक्सप्लोर करती हुई नजर आ रही हैं स्कॉर्पियोस, ठीक है, वो भी फुली कॉन्फिडेंट हैं, जो सेल्फ लव कर रही हैं, अपना अपने आप को पैम्पर कर रही हैं, अपनी टेक केयर खुद कर रही हैं, कॉन्फिडेंट हैं, राइट। उनका ध्यान किसी पे भी नहीं है, ये नहीं है इस, इसका ध्यान इसी इंसान पे नहीं है, इसका ध्यान और किसी पे नहीं, खुद पे है, ठीक है ना, वो चीज है यहाँ पे सेल्फ लव शो हो रहा है। और ये जो हेरोफेंट आया है, वैसे तो दूसरे डेक में ये मैरिज का कार्ड है, बट यहाँ जो है ये कार्ड आप देख रहे हैं कैसे एक टीचर दो बच्चों को गाइड कर रही है। तो ये हमेशा हायर लर्निंग का कार्ड की तरह मैं इसको देखती हूँ इस डेक में। तो डेफिनेटली देखिए यहाँ पे भी ये बुक उठा के बैठी है, कुछ पढ़ रही है, कुछ सीख रही है अपनी लाइफ से। यहाँ पे भी ये बच्चे कुछ सीख रही हैं, तो मुझे लग रहा है अपनी लाइफ में कुछ सीख रहे हैं जो स्कॉर्पियोज हैं यहाँ पे। खुद पे ध्यान है, किसी और पे नहीं है, कोई थर्ड पार्टी नहीं है, खुद पे ही ध्यान है, खुद का ही बेस्ट वर्जन बन रही हैं, खुद ही कुछ हायर लर्निंग कर रही हैं, कुछ सीख रही हैं। डेथ कार्ड उनका ही है जो कि एंडिंग्स दिखाता है ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाता है। तो यहाँ इसी तरीके की चेंजेस चल रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशनल पीरियड चल रहा है स्कॉर्पियोज की लाइफ में। किसी चीज़ की एंडिंग हुई है यहाँ पे। मुझे लग रहा है इस कनेक्शन में एंडिंग हुई है, क्योंकि यहाँ भी डेथ कार्ड है जो कि एंडिंग को शो कर रहा है। यहाँ फाइव ऑफ़ पेंटिकल दिखा रहा है कि सिचुएशन यहाँ पे कितनी वो है, वो भी left out in the cold feel कर रही हैं, ठीक है। और लेकिन जो बॉटम ऑफ़ the deck है वो क्वीन ऑफ़ वॉन्स है तो टोटली यहाँ पे ये चीज़ शो करती है कि अपने सेल्फ टेक केयर कर रही हैं जो स्कॉर्पियोस है, ठीक है? और या इंट्यूशन को भी सुन रही हैं और सेल्फ लव अच्छे से कर रही हैं, खुद को पैम्पर कर रही हैं और काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रही हैं कॉन्फिडेंट दिख रही हैं, या यही था। चलिए अब हम देख लेते हैं फाइनल आउटकम आखिर इस कनेक्शन का क्या होगा। For the month of January इस कनेक्शन का फाइनल आउटकम फ्यूचर जनवरी के मंथ में क्या रहेगा? तो देखिए यहाँ कार्ड्स आ चुके हैं नाइन ऑफ़ वॉन्स तीन तीन कार्ड्स आ गए हैं, ये है टू ऑफ़ वॉन्स और यहाँ थ्री ऑफ़ पेंटिकल तो देखिए स्ट्रगल तो दोनों ही फील कर रहे हैं इस कनेक्शन में, ठीक है? नाइन ऑफ़ वॉन्स दिखाता है स्ट्रगल को। टू ऑफ़ वॉन्स दिखा रहे हैं, एक डिसीज़न लेंगे दोनों ही पार्टीज़ या दोनों अपनी अपनी लाइफ में वट जैसे भी रेजोनेट होती है आप ले सकते हैं, लेकिन एक डिसीज़न स्ट्रांग और ये देखिए कैसे वर्ल्ड को अपने हाथ में उठा रखा है, लेकिन मुझे इससे स्ट्रांग वाइब्स आती हैं कि अपने फ्यूचर अपने फ्यूचर को लेकर कुछ डिसीज़न लेंगे दोनों पार्टीज़ अपनी अपनी लाइफ में। और थ्री ऑफ़ पेंटिकल यहाँ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बनाने के चक्कर में है यहाँ पे। स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बनाना चाहते हैं दोनों, चाहे इकट्ठे और चाहे अलग बट मुझे यहाँ इंडिविजुअल इंडिविजुअल एनर्जी यहाँ शो हो रही है। तो या अपनी अपनी लाइफ में कुछ इंडिविजुअली लेवल पे अपनी दूरदर्शिता मतलब अपने नियर फ्यूचर के लिए कुछ प्लान स्ट्रॉन्ग नींव रखते हुए नज़र आएँगे दोनों के दोनों parties bottom of the deck देख लेते हैं क्या आया है यहाँ पे देखिए। नाइट ऑफ़ स्वोर्ड्स आया है जो कि दिखाता है कम्युनिकेट तो कम्युनिकेट तो दोनों ही पार्टीज़ करना चाहती हैं बट मुझे लग रहा है यहाँ पे दोनों के बीच में कोई आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, जिसकी वजह से सिर्फ़ अपने फ्रेंड्स के साथ गॉसिप करके हट जाते हैं इस कनेक्शन के बारे में सलाह मशवरा लेकर। तो ऐसी सी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है, ये आपकी छोटी सी रीडिंग थी for the month of January कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा friends okay friends bye bye.